हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रानी ध्रुवस्वामिनी देवी के बारे में कि ये कौन थी, इनका इतिहास क्या है और इनके लिए चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने अपने भाई की हत्या क्यों की। तो शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। देखिए दोस्तों कि विशाख दत्त द्वारा लिखित देवी चंद्रगुप्तम नामक नाटक के अनुसार रानी ध्रुवस्वामिनी देवी गुप्त साम्राज्य की अत्यंत सुंदर रानी थी, जिसको पाने के लिए शकों के गुप्त साम्राज्य पर बार-बार आक्रमण हुए। तो सबसे पहले हम जानेंगे थोड़ा बहुत गुप्त साम्राज्य के बारे में। जो हम आज कहानी बताने वाले हैं ये गुप्त साम्राज्य की एक अत्यंत प्रसिद्ध कहानी है। इस कहानी को देवी चंद्रगुप्तम नामक नाटक में वर्णित किया गया है विशाख दत्त के द्वारा। देखिए, गुप्त वंश की कहानी शुरू होती है कहानी गुप्त साम्राज्य से। तो गुप्त साम्राज्य यानी गुप्त वंश प्राचीन भारतीय इतिहास का एक बहुत ही प्रसिद्ध वंश था और गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग यानी गोल्डन एज, प्राचीन भारत का क्लासिकल युग एवं भारत का पैराक्लीन युग कहा जाता है, क्योंकि इस काल में भारत ने राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक, साहित्य एवं कला के क्षेत्र में अपार उन्नति की। इसी काल में गुप्त वंश के महान राजा समुद्रगुप्त हुए, जिन्हें भारत का नेपोलियन कहा जाता था। इनके रामगुप्त एवं चंद्रगुप्त द्वितीय नामक दो पुत्र थे। विशाख दत्त द्वारा लिखित देवी चंद्रगुप्तम नामक नाटक के अनुसार रामगुप्त समुद्रगुप्त का बड़ा पुत्र था। इस कारण अपने पिता की मृत्यु के बाद वह गद्दी पर बैठा। वह एक निर्बल और कायर शासक सिद्ध हुआ। उसकी बहुत ही सुंदर पत्नी थी जिसका नाम था ध्रुवस्वामिनी देवी, जिसे प्राप्त करने के लिए शकों का गुप्त साम्राज्य पर भयानक आक्रमण हुआ, जिसमें रामगुप्त क्या हुआ, पराजित हुआ। अब क्या होता है उसके बाद कि शकों ने उसे एक अत्यंत अपमानजनक, आपत्तिजनक संधि स्वीकार करने के लिए बाध्य किया, जिसके अनुसार उसे अपनी पत्नी ध्रुवस्वामिनी देवी को शकों के राजा को भेंट देना था और रामगुप्त ने इस संधि को क्या कर लिया था, स्वीकार कर लिया था। इसके बाद में क्या होता है कि रामगुप्त का जो छोटा भाई था चंद्रगुप्त द्वितीय, बहुत ही वीर और स्वाभिमानी था। उसे यह शर्त अपने कुल के मर्यादा के विपरीत लगी और उसने प्रस्ताव रखा कि ध्रुवस्वामिनी देवी के बेस में उसे शक, शक राज के शिविर में भेजा जाए, यानी शकों के राजा के पास भेजा जाए और उसकी जगह ध्रुवस्वामिनी देवी को रख लिया जाए। उसका प्रस्ताव मान लिया गया और अंततः वह ध्रुव देवी के भेष में शकों के राजा के शिविर में गया। जिस समय शकों के राजा कामांध होकर ध्रुवस्वामिनी देवी के भेष में चंद्रगुप्त द्वितीय का आलिंगन कर रहा था, उसी समय चंद्रगुप्त ने छुरा घोंपकर उसकी हत्या कर दी। अब देखिए यहाँ पे समझने वाली बात यह है दोस्तों कि गुप्तों के जो एक महान शासक हुए समुद्रगुप्त, जिसके बारे में हर कोई जानता है, जिन्हें भारत का नेपोलियन भी कहते हैं, जिन्होंने काफी मात्रा में आर्यावर्त के और दक्षिण भारत में सभी युद्धों में इन्होंने विजय प्राप्त की थी, उन्हीं महान शासक के, उन्हीं महान राजा के दो पुत्र थे रामगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय। रामगुप्त निर्बल शासक सिद्ध हुआ क्योंकि वह शकों से पराजित हो गया और शकों से संधि की गई कि शकों के राजा के लिए उन्हें अपनी पत्नी ध्रुव स्वामिनी को देना होगा और वो इसके लिए मान भी गए। लेकिन उनके छोटे भाई चंद्रगुप्त द्वितीय बहुत ही वीर योद्धा थे, उन्होंने शर्त रख दी कि ध्रुव स्वामिनी के भेष धारण करके वो शकों के राजा के शिविर में जाएगा और वहां उसकी हत्या कर देगा। फलस्वरूप हुआ ऐसा ही कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय ध्रुव स्वामिनी का वेश धारण करके शकों के राजा रुद्र सिंह तृतीय, शकों के राजा का नाम था उस समय रुद्र सिंह तृतीय, रुद्र सिंह थर्ड भी कह सकते हैं हम इसको, रुद्र सिंह थर्ड, इन्होंने ध्रुव स्वामिनी देवी को पाने के लिए क्या किया था, गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण यानी रामगुप्त के साम्राज्य पर आक्रमण किया। तो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी ध्रुव स्वामिनी का भेष धारण करके इसके शिविर में गया। उस समय ये क्या था, कामांध यानी काम में, काम के वशीभूत होकर अंधा था, नशे में भी था, और उसने क्या किया कि ध्रुव स्वामी देवी समझकर चंद्रगुप्त द्वितीय को आलिंगन किया, गले लगाया और उसी के उसी समय चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या किया, छुरा घोंपकर शकराज यानी शकों के राजा रुद्र सिंह तृतीय की हत्या कर दी। अब इसके बाद में होता क्या है कि इससे क्या होता है कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय थे उनकी लोकप्रियता क्या हो गई, गुप्त साम्राज्य में काफी बढ़ गई और रामगुप्त की चारों तरफ क्या हुई, निंदा हुई। रामगुप्त सभी की नजरों में निंदनीय साबित हुआ और चंद्रगुप्त द्वितीय वीर बहादुर योद्धा साबित हुआ। और एक दिन मौका पाकर चंद्रगुप्त ने क्या कर दिया, रामगुप्त की हत्या कर दी और उसकी सुंदर पत्नी ध्रुव स्वामिनी के साथ में उसने क्या कर लिया, स्वयं ने विवाह कर लिया, ठीक है, स्वयं शादी कर ली। अब ध्रुव स्वामी देवी से शादी करने के बाद में अब चंद्रगुप्त द्वितीय ने शादी कर ली, उसके बाद में ये ध्रुव देवी के नाम से जानी गई थी इतिहास में और शादी करने के बाद में चंद्रगुप्त द्वितीय गुप्त साम्राज्य का शासक बन गया था, जो आगे चलकर इतिहास में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से प्रसिद्ध हुआ। जिस इतिहास, जिस चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को आप जानते हैं, ये वही शासक हैं जो इतिहास में विक्रमादित्य के नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है। तो उन्होंने अपने बड़े भाई रामगुप्त की हत्या क्यों की, आपको पता होगा, इसमें समझ गए होंगे कि वह एक निर्बल और एक कायर शासक था, इस वजह से उन्होंने अपने भाई की हत्या कर दी और उनकी जो पत्नी थी ध्रुव स्वामिनी देवी, उससे इन्होंने स्वयं विवाह कर लिया और वो इतिहास में ध्रुव देवी के नाम से जानी गई। इस बात का उल्लेख विशाख दत्त के देवी चंद्रगुप्तम नामक नाटक में मिलता है। इसके अलावा इस बात का उल्लेख रामचंद्र व गुरुचंद्र के नाट्य दर्पण में भी हुआ है। ये थी रानी ध्रुवस्वामिनी देवी से संबंधित इंपॉर्टेंट यानी प्रसिद्ध कहानी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी करना, शेयर करना। आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। फिर मिलूंगा नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।